उनचास में देखते हैं क्या कहता है। उनचास में कहता है give the below receipt and payment of Mayur club on thirty first March two thousand nineteen. कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है। सबसे पहले बैलेंस बी डी है रिसिप्ट एंड पेमेंट का, तो बैलेंस बी डी जो एक लाख दो हजार पांच सौ रुपए है, ये कैश का बैलेंस है, ओपनिंग बैलेंस शीट में जाएगा कैश एक लाख दो हजार पांच सौ। इसके बाद <clears throat> आगे इंफॉर्मेशन हमें दे रखा है इसके अंदर सब्सक्रिप्शन, तो इसके अंदर क्या मेंबर है, मेंबर एग्जैक्टली दे रखा है, तो मेंबर है तो मैं इसमें से पुट नहीं करूंगा। बाय सब्सक्रिप्शन, आपका सब्सक्रिप्शन, अब मैं खत्म हो गई, मेंबर हमारे पांच सौ और ईच मेंबर पाँच सौ, तो कितने हो गए दो लाख पचास हजार, that's it. लेकिन अब इसके अंदर से मैं कैलकुलेशन भी करूंगा, पिछले साल का चार हजार है तो पिछले साल का आउटस्टैंडिंग रहा होगा, तो मैं लिखूंगा यहां सब्सक्रिप्शन चार हजार इन साइड में, क्या पता स्टिल भी हजार है। लाइबिलिटी में भी लिखूंगा सब्सक्रिप्शन, ध्यान से देखना, अभी मैं दोबारा समझाऊंगा भी। इसके बाद दो लाख पांच हजार करंट ईयर का है, तो क्लोजिंग सब्सक्रिप्शन दो लाख पांच, तो पैंतालीस हजार रुपए क्लोजिंग सब्सक्रिप्शन है। एक बार फिर मैं इसको आपको समझा देता हूं। सबसे पहले मेंबर दे रखा है, मेंबर के हिसाब से इनकम एंड एक्सपेंडिचर को मैंने अलग कर दिया, लेकिन बैलेंस शीट में तो दिखाना है। अब आप सोचो कि दो हज़ार अठारह उन्नीस का सिर्फ दो पांच ही मिला है, जबकि मिलना कितना चाहिए था, इस साल का कुछ बाकी है, मैंने क्लोजिंग बैलेंस शीट में दिखा दिया। पिछले साल का चार हजार है, तो पिछले साल का बाकी ही तो रिसीव किया होगा, तो पिछले साल का एसेट्स दिखा दिया। नेक्स्ट ईयर के लिए सिक्स थाउजेंड है, तो नेक्स्ट ईयर का रिसीव किया, तो मेरे लिए एडवांस रिसीप्ट है, तो लाइबिलिटी है, मैंने लाइबिलिटी दिखा दिया। नीचे कहता है there was the paying five hundred, five thousand are still arrear for the year thirty first March two thousand eighteen, यानी पिछले साल का five thousand are still in arrear, अभी भी पांच हजार still in arrear for the year ended thirty first March two thousand eighteen. अब मुझे समस्या ये है, मुझे ये बताओ कि पांच हजार टोटल एरियर है या आपका टोटल नौ हजार था। समस्या थोड़ा कंफ्यूजन है। आपको जब डेट के साथ देता है फॉर the year ended नहीं बोला, वैसे इसने बोला फॉर the year, still थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन यहां अजम्पशन रहेगा पिछले साल का पांच हजार बाकी था, पिछले साल का कितना बाकी था, पांच हजार। क्वेश्चन क्वेश्चन में क्लियरिटी नहीं है, अभी मैं एक बार दोबारा रीड करता हूं। पांच हजार are still in arrear for the year ended thirty first March two thousand eighteen, पिछले साल का अभी भी बाकी है कितने, पांच हजार। तो मैं मान के चल रहा हूं अजम्पशन आंसर में जो भी होगा वो बाद में देखा जाएगा। अजम्पशन कि हमें पांच में से तो चार लिख ही दिया है, और कितना स्टिल आउटस्टैंडिंग दिखा दूं मैं, एक हजार। मैं टोटल पांच हजार मानने को तैयार हूं। मैं मैं ये नहीं मान रहा कि चार हजार मिलने के बाद पांच हजार बाकी है, मैं ये नहीं मान रहा। मैं मान रहा हूं कि पिछले कितने मिल चुके थे और एक हजार अभी भी बाकी है। मैं ये अजम्पशन लेके चल रहा हूं। आपका माइंड में अजम्पशन ये भी, अब मैं बोल सकता हूं पिछले साल का स्टिल आउटस्टैंडिंग अभी भी बचा हुआ, बिल्कुल आपकी बात ठीक है, लेकिन नीचे वाले जो एडजस्टमेंट है, अब वो एडजस्टमेंट रिसीव करने से पहले का है, रिसीव करने के बाद का है, ये तो नहीं पता। वो एडजस्टमेंट हमें तो नहीं बताया क्लियरिटी में। तो यहां पे अजम्पशन है कि पिछले साल का टोटल बाकी पांच था, क्योंकि नीचे कह रहा है कि पिछले साल ईयर एंडेड में इतना हजार बाकी थे, जिसमें से चार हजार रुपए हम रिसीव कर चुके हैं। कहां पता चला ये रिसिप्ट एंड पेमेंट में। तो टोटल चार हजार रिसिप्ट हो गया, तो पांच में से चार ये एक ही है। टोटल पिछले साल के एसेट्स में कितना आ गया, पांच। अभी भी एक हजार स्टिल आउटस्टैंडिंग है। तो अब मैं यहां पे दिखाऊंगा स्टिल आउटस्टैंडिंग, ये है लास्ट ईयर से रिलेटेड, ये लास्ट ईयर से एक हजार। तो ये अजम्पशन मेरा ये है। आप जो बोल रहे हो कि क्वेश्चन में सर ऐसा करते हैं चार था मिल गया और पांच हजार अभी भी और बाकी है, उस नौ हजार रुपए आप प्रीमियम को दिखाना चाहते हो, यहां पे वो भी हो सकता है, लेकिन जो मुझे ज्यादातर करेक्ट लग रहा है ये लग रहा है, और इसके लिए भी मैं नोट दूंगा, और जो आप सोच रहे हो अगर मैं उसके हिसाब से करूं तो उसके लिए भी मैं नोट यहां पे दूंगा ही दूंगा, चाहे कुछ भी हो क्वेश्चन में। ठीक है, क्लियर। नोट तो मुझे दोनों में देना पड़ेगा क्योंकि स्टिल लगा दिया इसने वर्ड। हाँ, अगर ये स्टिल वर्ड नहीं लगाता तो हम मान लेते हैं टोटल ही है। ठीक है, तो मैं दोनों चीजें एस्पेक्ट लेके चल रहा हूं। तो आंसर क्या आता है वो तो मॉडिफाई कर लेंगे। आपको सीखना है कि जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो एग्जाम में भी आपको रुकना नहीं है। दोनों आपको लगता है ये भी हो सकता है ये भी हो सकता है, तो पेन नहीं रोकना, जो भी लगता है बेस्ट फटाफट लिखो और उसके नोट दे दो कि दूसरा एस्पेक्ट क्या हो सकता है, बस। इसके बाद आगे देखते हैं, सब्सक्रिप्शन के बाद डोनेशन फिफ्टी फोर थाउजेंड income है बाय डोनेशन fifty four thousand. Donation के बाद आगे proceeds from drama tickets, proceeds from कोई इसने ऑर्गेनाइज किया होगा कोई नाइंटी फाइव थाउजेंड, उससे इनकम आया है। इसके बाद है आपका sale of waste paper Forty five hundred. अब खर्चे की बात करते हैं, नीचे एडजस्टमेंट देख लेते हैं। एक तो मेडिसिन पे है, यानी मेडिसिन पे कंज्यूम निकालना पड़ सकता है, सैलरी पे भी है, बिल्डिंग पे भी है, सॉरी म्युनिसिपल टैक्स पे है, और आउटस्टैंडिंग सैलरी पे है और बिल्डिंग पे है। तो म्युनिसिपल टैक्स तो अभी तक आया नहीं, फिलहाल के लिए सैलरी लेते हैं। टू सैलरी इन साइड में लिखेंगे साठ हजार, एडजस्टमेंट बाद में। इसके बाद एक्सपेंस, अब कौन सा एक्सपेंस है, कोई भी हो सकता है, general expense, expense seventy five hundred. Outside में ड्रामा एक्सपेंस, कुछ बुक वाले क्या करते हैं ड्रामा एक्सपेंस को ड्रामा प्रोसीड्स में से माइनस करके नेट करके दिखाते हैं, लेकिन हम अलग अलग दिखाएंगे, बात वही है। एक्सपेंस, ड्रामा का एक्सपेंस है फोर्टी फाइव थाउजेंड। इसके बाद न्यूज़पेपर एक्सपेंस है, न्यूज़पेपर पंद्रह हजार रुपए का खर्चा आया है। न्यूज़पेपर का म्युनिसिपल टैक्स मैं यहां पे लिख देता हूं, होता क्या है म्युनिसिपल टैक्स, देखो म्युनिसिपल टैक्स जो होता है हमारा, ये टैक्सेस होता है जो आपको बेनिफिट प्रोवाइड होता है ना, उसको हम म्युनिसिपल टैक्स के नाम से जानते हैं। जैसे क्या बेनिफिट प्रोवाइड हो गया आपका, जैसे कि मान लो स्ट्रीट, रोड, या फिर आप सफा साफ सफाई से रिलेटेड रोड का हो गया, या फिर गटर हो गया, या फिर आपका कोई भी गली में आ, कोई स्वीपर आता है, तो इससे आपसे पेमेंट नहीं लिया जाता है, इसके बदले आपसे हाउस टैक्स लिया जाता है, म्युनिसिपल टैक्स लिया जाता है, अलग अलग लिया जाता है। तो ये म्युनिसिपल टैक्स है। तो मैं म्युनिसिपल टैक्स पे अभी फिलहाल के लिए स्टार बना लेता हूं, क्योंकि नीचे मैंने एडजस्टमेंट देखा है और मैं अभी ज्यादा इसमें इन्वॉल्व नहीं हो रहा। चैरिटी, चैरिटी मैंने किया है तो खर्चा, और चैरिटी कितने का कर दिया मैंने, थर्टी फाइव थाउजेंड। इन्वेस्टमेंट, अब इन्वेस्टमेंट दो लाख का, क्लोजिंग का मानना है हमेशा, अब इसके आगे रेट नहीं गिवन, तो इन्वेस्टमेंट के बाद इलेक्ट्रिसिटी चार्ज खर्चा है, इलेक्ट्रिसिटी चार्ज कितने का खर्चा, चौदह हजार पांच सौ। इसके बाद देखा जाए तो बैलेंस सी डी, ये कैश इन हैंड है, और ये नाइन्टी थाउजेंड। बस एक इंफॉर्मेशन छोड़ के सारा यूज कर लिया। कहता है prepare club income and expenditure, जो कि बना ही रहे हैं हम, year ended thirty first March two thousand nineteen and balance sheet after the taking of the following information. Membership subscription हमने कर लिया। Municipal tax amount four thousand per year is paid up to तीस जून। हम क्या करते हैं, म्युनिसिपल टैक्स जो है आपका, म्युनिसिपल टैक्स अब ऊपर ढूंढते हैं कितने का था, चार हजार। अब बात करते हैं, देखो ये पूरा साल है मेरा एक चार और एंड होगा इकतीस तीन दो हजार उन्नीस। अब कहता है म्युनिसिपल टैक्स का जो हमने पेमेंट किया है वो किया है चार हजार। अब चार हजार रुपए के बारे में ये क्या कहता है, municipal tax amount to four thousand paid up to तीस जून, ये थर्टी जून तक का पेड कर रखा है। और यहां पे एक वर्ड कह रखा है पर ईयर। इसका मतलब ये क्या करता है, मैं दो साल का डेटा बनाता हूं और अच्छे से समझ में आएगा। दो साल का डेटा बनाता हूं मैं, एक लास्ट ईयर एक करंट ईयर, ठीक है। ये लास्ट ईयर है जो कि कब स्टार्ट होगा, एक चार दो हजार सत्रह, इकतीस तीन दो हजार और एक चार दो हजार और इकतीस तीन। मैं इस साल की, मुझे प्रिपरेशन इस साल की कहना है, मैं बोलता हूं कि मैं जून में हर बार पेमेंट करता हूं। हर बार पेमेंट कब करता हूं, जून में। जून में पेमेंट करता हूं एक साल के लिए। तो जून में पेमेंट में कब, आ, कौन से जून, डेट क्या है हमारा, तीस जून, यानी तीस जून से जब मैं पेमेंट करता हूं तो आगे एक जून तक होता होगा। जून का पेमेंट जुलाई, एक साल कैसे, तीस जून को पेमेंट करता हूं। अगर मैं एक जुलाई को पेमेंट करता हूं तो जून तक का होता है, ऐसे ही तो होता है। जनवरी से जनवरी थोड़ी होता है हमारा एक साल, जनवरी से दिसंबर होता है, एक साल कम हो जाता है, एक मंथ कम हो जाता है ना। तो ऐसे मैं तीस जून को पेमेंट कर रहा हूं तो मंथ तो खत्म ही हो गया, तो एक जून तक का पेमेंट होगा, हम ये मान लेते हैं, ठीक है। यानी अप्रैल, मई और जून, ठीक है। तो यहां पे देखा जाए तीस जून को पेमेंट है पूरा, तो एक तो तीस जून यानी एक जुलाई मान लो, ये जून को हटा ही देते हैं, एक दिन को हटा देते हैं, एक जुलाई का पेमेंट है। एक जुलाई से लेके कितना हो गया हमारा, नाइन मंथ और थ्री मंथ का एडवांस, ये इस साल का यही डिटेल है। लेकिन ऐसा काम ये एक साल नहीं कर रहा, हर साल ही कर रहा है। पिछले साल भी ऐसा करा होगा, तो पिछले साल भी इसने ये पेमेंट किया होगा, तो नाइन मंथ का करा होगा और तीन महीने का एडवांस जो कि यहां यूज हुआ होगा। तो इस साल में ना पूरे बारह महीने का आएगा प्रीमियम। लेकिन बारह महीने का कैसे दिखाएंगे, इस साल में चार हजार इंटू नाइन बाय ट्वेल्व क्या आ गया, तीन हजार। एक हजार एडवांस है। तो मैं देखो अब म्युनिसिपल टैक्स को कैसे लिखूंगा, टू म्युनिसिपल टैक्स चार हजार, चार हजार में से तीन एक हजार नेक्स्ट ईयर के लिए तो प्रीपेड एक हजार, और पिछले साल भी कुछ प्रीपेड था, पिछले साल भी होगा ना प्रीपेड, पिछले साल तीन महीने का, तो उसे क्या करूंगा, ऐड ओपनिंग एडवांस, एक माइनस एक ऐड, अल्टीमेटली ये क्या आ गया। और अब देखो पिछले साल एडवांस था या नहीं था, था बिल्कुल, आएगा प्रीपेड एक हजार। और क्या क्लोजिंग है, मैंने इंश्योरेंस लिख दिया, म्युनिसिपल टैक्स एम टी कर देता हूं एक हजार। देखो क्लियर, क्वेश्चन में तो लगता है कि एक हजार रुपए होगा, नाइन मंथ का निकाल लेंगे, लेकिन सिर्फ एक साल यहाँ पे पर एनम है। फिर आप क्वेश्चन में डाउट पूछोगे सर अभी एक से पहले एक एग्जांपल लिया था इंश्योरेंस में, उसमें तो ऐसा नहीं किया था, उसने स्टार्ट ही उस दिन से किया था, पिछले साल का था ही नहीं। अगर वहां पे भी होता पर ईयर तो मैं वहां पे भी यही कॉन्सेप्ट लगाता। ठीक है, यहाँ पे समझ में आया? तो ये तो पूरे चार ही रहेगा, इसमें इंपैक्ट नहीं हुआ, एडलेस होके वही हो गया, पिछले साल का एडवांस ऐड हो गया, इस साल का एडवांस माइनस हो गया, लेकिन बैलेंस शीट में ओपनिंग में भी आ गया और क्लोजिंग में भी आ गया। क्लियर ये पॉइंट? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। इसके आगे कहता है पांच हजार रुपए आउटस्टैंडिंग फॉर सैलरी। अब इसमें डेट नहीं देता तो मानते हैं क्लोजिंग का ही है। आउटस्टैंडिंग सैलरी पांच हजार, तो ये दूसरी एंट्री कहां जाएगी बैलेंस शीट में, आउटस्टैंडिंग फाइव थाउजेंड। क्लियर? चलिए इसके बाद आगे कहता है building stand in the books five lakh. Books का मतलब पहले से ही पड़ा हुआ है बिल्डिंग। मैंने एक पॉइंट बताया था, जो ओपनिंग में होगा वो एसेट्स फिक्स अगर हुआ तो क्लोजिंग में भी जाएगा। क्या इस पे डेप्रीशिएशन है बिल्डिंग पे? नहीं है। अब ऊपर इंटरेस्ट नहीं देता लेकिन लास्ट में इंटरेस्ट दे देता है, six percent interest accrued on investment for five month, पांच महीने का इंटरेस्ट एक्रूड है, तो पांच महीने का निकाल ले, इन्वेस्टमेंट था कितने का, दो लाख का, तो दो लाख पे five by twelve, five by hundred into में, सॉरी कितने परसेंट है, six by hundred, five by twelve, कितने आ गए पांच हजार। तो इनकम है तो यहां पे भी आएगा एक्रूड इंटरेस्ट पांच हजार और एसेट्स भी है पांच हजार। क्लियर, सारा एडजस्टमेंट मैंने यहां पे कर दिया, इनकम में भी आ गया और यहां भी आ गया। अब इसका टोटलिंग करते हैं, या तो सरप्लस निकल जाएगा या डेफिसिट निकल जाएगा। चलिए आप बताइए, कहां गया मार्कर, चलो बताओ टोटल क्या आया? आ, किस साइड का, इस साइड का और टू, बताओ क्या मैच हो गया? दो लाख दो लाख बाईस हजार पांच सौ। ठीक है, अब इसे ले जाएंगे हम यहां पे कैपिटल, इसमें प्लस करेंगे सरप्लस दो लाख बाईस हजार पांच सौ, यहां से कैपिटल निकालो छह लाख बारह हजार। अब बुक का मैच करो, दे रखा है क्या? छह लाख छह लाख बारह हजार पांच सौ। अब देखो क्या हमें किसी के लिए नोट देना जरूरी है यहाँ पे? बिल्कुल, दो नोट बनते हैं यहाँ पे, एक म्युनिसिपल टैक्स पे, क्या लास्ट ईयर का भी एडवांस है इसलिए हम एडवांस पे दिखा रहे हैं, दूसरा म्युनिसिपल टैक्स पे तो हो गया, और एक दोगे सब्सक्रिप्शन पे छह लाख। ठीक है, अब यहाँ पे अब यहाँ पे देखो हम नोट तो देंगे ही, किस लिए देंगे? एक तो सब्सक्रिप्शन का क्या आउटस्टैंडिंग वाला एरियर। अब आपका जो आंसर है बुक में वो क्या दे रखा है, छह लाख बारह हजार पांच सौ रुपए, और वो फर्क किसका था? अगर मैं इसको पांच हजार कर दूं तो उसी का फर्क होगा, लेकिन हम उसको नोट दे तो रहे हैं, हम अजम्पशन कर रहे हैं कि भाई वो टोटल की ही बात कर रहा है क्वेश्चन में, क्लियरिटी नहीं है कि कितने दे दिए। ठीक है, उस हिसाब से हम आगे कर सकते हैं। छह लाख आपको जैसे भी करना है वो कर सकते हो, नोट तो देना ही है, टोटल कर लो अब
आठ लाख बयालीस हजार।
आठ लाख,
टोटल बता रहा है क्या?
इसका टोटल क्या आ गया?
चार लाख इकतीस हजार।
Eight forty eight thirty one thirty one.
eight Thirty,
One.
ये लो, ठीक है। समझ में आ गया क्या एरर है, आंसर क्यों मिसमैच हो रहा है आपका, ये भी क्लियर कर दिया। दो नोट लिखोगे, एक सब्सक्रिप्शन स्टिल आउटस्टैंडिंग, इस हम अज्यूम कर रहे हैं कि वो टोटल है। दूसरा म्युनिसिपल टैक्स आपका जो था वो पिछले साल का भी प्रीपेड था, इस साल का भी प्रीपेड है, और कुछ भी इसमें एक्स्ट्रा पॉइंट नहीं है। चलिए नोट करिए अब आप।